Hello guys, welcome to our next video. आज हम हमारा जो चैप्टर कर रहे हैं उस चैप्टर का नाम है Composition levy scheme. लास्ट हमने एक चैप्टर हमारा किया था, ये देखिए ये वाला levy and collections of CGST and SGST वाला, ठीक है। तो वो मैं आई होप कि सबको समझ आ गया था अच्छे से। तो आज हम हमारा नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं Composition levy scheme. इसका मेरी बुक में फर्स्ट क्वेश्चन है what are the objectives of composition levy scheme. तो हम पहले वही कर रहे हैं। इसके भी मैंने थोड़े से नोट्स बनाने की कोशिश की है जो मैं आपको दिखा रही हूँ, एक सेकेंड, ठीक है जी। तो हम वैसे ही नोट्स वैसे भी हम बनाते हैं, तो मैं इसमें से पहले आपको एक लाइन का समझाऊँ मैंने Composition levy scheme का मीनिंग क्या लिखा है। Composition levy under the law is for small business. Composition जो लेवाई होता है हमारा वो स्मॉल बिजनेसेस के लिए होता है जिनकी टर्नओवर कम होती है। अभी हम बुक में से डेप्थ में जब रीड करेंगे तो हमें इसका मतलब लाइन का समझ आएगा कि मैंने क्या लिखा है, ठीक है जी। पहले देखो composition levy under the law is for small businesses, small business के लिए होती है ये। This is to bring relief to small businesses, ये ना स्मॉल बिजनेसेस के लिए एक रिलीफ का काम करती है। So that they need not be burden with the compliance provisions under the law. क्योंकि जब gst इम्प्लीमेंट हुआ था ना तो काफ़ी लोगों को इसको समझने में प्रॉब्लम आई थी। तो ये Composition scheme स्मॉल बिजनेसमैन्स के लिए आई थी, जो जिनके बिजनेस में जिनकी टर्नओवर 1.5 करोड़ से कम होती थी एनुअली, तो उनके लिए ये स्कीम लॉन्च की गई थी। इनमें उनको कोई ज़्यादा पंगे लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। जैसे अगर नॉर्मल बिजनेसमैन है उसको का साल की कितनी रिटर्न्स, महीने की 3 रिटर्न्स होती थी उसकी, और इसकी 3 महीने में एक रिटर्न होती है। जो नॉर्मल बिजनेसमैन होता है ना, जिसकी जिसको जो ये स्कीम नहीं, जिसकी मतलब 1.5 करोड़ से ऊपर होती है, उसकी एक महीने में 3 रिटर्नें जाती हैं। और जो जिसने Composition levy scheme के अंदर जो बंदा आता है उसकी 3 महीने में एक रिटर्न जाती है। कितना फ़र्क पड़ गया, ठीक है ना। तो उसके बारे में इस, इसी वजह से इसको बनाया गया था ताकि बिजनेसमैन का जो बर्डन है कि उनको रिटर्न्स, क्योंकि अगर जब gst इम्प्लाई हुआ तो वो सब पे इम्प्लीमेंट हुआ था। तो उसके बाद Composition levy scheme निकाली गई जो स्मॉल बिजनेसमैन है उनके लिए। इसकी एक लिमिट सेट की गई थी 1.5 करोड़, ठीक है जी। तो देखो अब क्या लिखा है, this is to bring relief to small businesses, small businessmans को रिलीफ देने के लिए, so that they need not be burden with the compliance provisions under the law, ताकि उनको खुद के ऊपर बर्डन फील ना हो। Thus an option has been provided where they can opt to pay a fix percentage. इसमें ना उनको एक फिक्स परसेंटेज बता दी जाती है। जैसे कि नॉर्मल जो होता है ना उसकी टैक्स की जो पेमेंट होती है वो 12%, 18% अकॉर्डिंग टू प्रोडक्ट होती है, ठीक है जी। बट इनकी एक फिक्स परसेंटेज फिक्स की होती है जो होती है आई थिंक 1% या 5% के करीब होती है।
इससे ज़्यादा इनको टैक्स पे नहीं करना होता इनकी टोटल टर्नओवर पे। फाइव परसेंट तक आई थिंक मैक्सिमम होती है, ठीक है। और अगर वो सर्विसेज कुछ मतलब प्रोवाइड कर रहे हैं देन वो सिक्स परसेंट होती है। वो हम आगे जैसे जैसे चैप्टर पढ़ेंगे आपको क्लैरिटी होती जाएगी, ठीक है जी। देन इसके हैं हमारे objectives. इसकी एक फिक्स परसेंटेज है, पहले यही देख लो, फिक्स परसेंटेज ऑफ टर्नओवर पे फिक्स परसेंटेज लगाते हैं, ठीक है जी। और to be relieved from detail compliance of the provisions of the law, और जो उसमें उनको रिलीफ मिल जाता है, मतलब जो उनको इतने सारे प्रोसेस नहीं करने पड़ते, इतनी सारी रिटर्न्स नहीं फाइल करनी पड़ती, ठीक है जी। देन नेक्स्ट है objectives. Objectives में फर्स्ट पॉइंट है to lower the burden for small and medium enterprises. जो लो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेज हैं उनका बर्डन कम हो गया है। In Indian economy there are large number of small and medium enterprises and startup business. काफ़ी सारे बिजनेसेस हैं जो मीडियम और स्मॉल के हैं, ठीक है जी। Small and medium enterprises and start may feel difficult in complying with these provision. तो उनको इसमें काफ़ी डिफ़िकल्टी आई इन प्रोविजंस के साथ डील करने में। To lower the burden of compliance for small businesses, तो उनके बर्डन को कम करने के लिए composition scheme has been introduced under GST law. तो Composition scheme को इंट्रोड्यूस किया गया gst के अंदर, where a taxable person has to pay tax at a minimum rate based on their turnover, जिसके अंदर उस पर्सन को टैक्स सिर्फ जितने परसेंटेज डिसाइड हुई है उतनी ही पे करना होता है। जो नॉर्मल टैक्स पेयर होता है ना, उसको तो उसके हर गुड के अकॉर्डिंग टैक्स जितना रेट उस प्रोडक्ट के ऊपर है उसके अकॉर्डिंग करना है, बट इसकी एक फिक्स परसेंटेज डिसाइड की होती है, इसकी ईयरली जितनी भी इनकम बनती है उसके ऊपर उस परसेंटेज को लगा के डायरेक्टली इससे टैक्स कलेक्ट किया जाता है। कोई कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर नहीं होता इसका, ठीक है जी। सेकंड पॉइंट है to bring simplicity for small businesses. तो इसको सिंपल भी कर दिया है ना इन्होंने, जैसे वो अलग अलग रेट्स होते थे और इसमें अब एक ही रेट है, और वो भी सीधा ईयरली लगना है, उनकी मंथली होती थी, ठीक है ना, तो वही है। The composition levy scheme is to bring relief to small businesses. Small businesses को बहुत रिलीफ हुआ है, so that they need not to be burden with the compliance previous under the law. तो उनको इसके रिलेटेड अब बर्डन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। Basically this option has been provided where they can opt to pay a fix percentage, जिसके अंदर वो लाइबल है एक फिक्स परसेंटेज पे करने के लिए टर्नओवर पे, और fee in lieu of tax and be relieved from the detail compliance, और जो उनकी डिटेल का, उनसे रिलीफ मिल गया उनको, जो उनको मतलब प्रोसीजर लंबा फॉलो करना पड़ता था। देन इजी रिटर्न फाइलिंग, अब इसमें ऑब्वियस सी बात है, इसमें उनको रिटर्न फाइल्स करने में भी इजी हो गई है। कहाँ जो नॉर्मल टैक्स पेयर है उसको एक महीने में तीन रिटर्नें फाइल करनी पड़ रही हैं, और जो ये Composition वाला है उसको तीन महीने में एक फाइल करनी पड़ती है रिटर्न, ठीक है ना। ये देखो, we are opting for the composition scheme under GST, a tax payer will be required to file summarise return on a quarterly basis. एक साल में चार क्वार्टर होते हैं और एक क्वार्टर में तीन महीने होते हैं, मैंने पहले भी बताया था, ठीक है जी।
तो इसको क्वार्टरली बेसिस पे रिटर्न फाइल करनी होती है instead of three monthly returns as applicable for non businessman. और इसके लिए तीन रिटर्न्स मंथली, मंथली मतलब तीन रिटर्न्स जाती हैं तीन मंथ्स के बाद नॉर्मली जो इसकी जानी है, ठीक है जी। उसके बाद इसकी रिटर्न्स की बताई हुई है। लेस बर्डन ऑफ टैक्स, इनके ऊपर टैक्स का बर्डन भी कम है क्योंकि इनकी परसेंटेज टैक्स की जो है वो कम है, ठीक है जी। As the composition levy scheme is for small businesses, therefore the tax rate of composition levy, tax rate for composition levy has been kept very low. इनके ऊपर टैक्स का जो रेट लगता है वो कम होता है। Hence the assessee under the composition levy scheme are liable to pay comparatively less tax in comparative with normal tax payer. बोल रहे हैं कि जो Composition levy scheme के अंदर बंदे आते हैं ना, उनको जो नॉर्मल टैक्स पेयर हैं उनके कंपैरिजन में कम टैक्स पे करना पड़ता है, ठीक है जी। Increase the tax base of small business. अब जैसे जब ये Composition levy scheme आई, पहले तो ना काफ़ी लोग gst के अंदर जैसे टैक्स पे करने से दूर भागते थे क्योंकि उसका प्रोसेस बहुत गंदा था। तो जब उन्होंने Composition levy scheme को अप्लाई किया ना, तो काफ़ी सारे मतलब जो बंदे थे उन्होंने इसको समझा और इस, इसको यूज़ करना स्टार्ट किया। उसकी वजह से काफ़ी लोगों ने टैक्स की पेमेंट भी करनी स्टार्ट कर दी। पहले हमारे इंडिया में काफ़ी लोग टैक्स की पेमेंट ही नहीं करते थे क्योंकि उनको gst समझ ही नहीं आता था। One of the many objective of composition levy scheme was the voluntary compliance to promote the number of tax payer, जिसकी वजह से number of tax payers promote मतलब बढ़ गए, ठीक है जी। अकॉर्डिंग टू इकोनॉमिक सर्वे, सतारह अठारह के सर्वे के according about 1.6 million tax payers are registered under. एक पॉइंट सिक्स मिलियन ਜਿਹੜੇ टैक्स पेयर है उन्होंने न्यू रजिस्ट्रेशन करवाई Composition scheme ਦੇ अंदर, अगर आप सतारह अठारह का सर्वे देखिए तो, ठीक है जी। In fact there has been a large increase in the number of tax payer. इसकी वजह, इसकी वजह से टैक्स पेयर्स की मतलब नंबर्स में लार्ज इंक्रीमेंट हुआ है because of Composition levy, ठीक है जी। तो ये हमने अभी अभी टॉपिक किया है objectives and purpose of composition levy. ये मेरी बुक में फर्स्ट क्वेश्चन है और मैं सेकंड क्वेश्चन भी इसी वीडियो में कवर अप कर रही हूँ, ठीक है जी, अगर हुआ तो, वरना डायग्राम तो समझा ही दूंगी, ठीक है जी। Explain the threshold limit for composition levy scheme for goods and services, ठीक है जी। Composition levy scheme के अंदर threshold limit क्या है वो देखनी है हमने, ठीक है जी। Composition levy can be availed if, composition levy scheme कब अवेल होती है, मतलब कब लगती है, जब जो बंदे की रजिस्टर्ड पर्सन है उसकी एग्रीगेट टर्नओवर threshold limit से कम है। If aggregate turnover of a registered person less than threshold limit.
ठीक है जी। जो उसकी लिमिट है अगर उससे कम है तो तो वो Composition scheme के अंदर आ सकता है, अगर ज़्यादा है तो तो नहीं आ सकता, ठीक है जी। इसकी दो तरह से होती हैं, जो नॉर्मल स्टेट्स और special category states. Special category होते हैं हिमाचल जैसे पहाड़ी एरिया हो गया, आप लगा सकते हो, ठीक है जी। तो इसकी with if aggregate turnover of goods of registered person less than threshold limit of 1.5 crore, जो उसकी threshold limit है 1.5 करोड़, अगर उसके उससे कम होएँगे तो वो Composition levy scheme के अंदर आएगा, ठीक है जी। और स्पेशल कैटेगरी में अगर उसकी threshold limit 75 लाख से कम होएगी जो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स हैं, तब वो Composition levy scheme के अंदर आएगा, ठीक है जी। ये वाला जो चेंज है ना, ये देखो यहाँ पे लिख रखा है with effect of the limit has been increase to 1.5 crore. एक लाइन मैं और दिखाती हूँ, यहाँ पे लिख रखी थी aggregate turnover has been increased from, जो एग्रीगेट टर्नओवर की लिमिट थी threshold, threshold की, threshold की जो लिमिट थी वो one, from 1 crore to 1.5 crore increase हुई थी। पहले ये 1 करोड़ थी, then फिर ये फाइव, 1.5 करोड़ हो गई नॉर्मल स्टेट्स में। किस डेट को? 1/4/2019 में ये चेंज आया था। वही यहाँ पे लिख रखा है with effect 1/4/2019 the limit has been increased to 1.5 crore. पहले 1 करोड़ थी, बढ़कर 1.5 करोड़ हो गई, ठीक है जी। डायग्राम एक्सप्लेन मैंने कर दिया है फुल्ली। अब हम इसके देखते हैं पॉइंट्स, ठीक है जी। पहले ऊपर क्वेश्चन में देखो हमें क्या बोला था, इसको threshold limit of Composition levy scheme को हमने गुड्स के अकॉर्डिंग भी एक्सप्लेन करना है एंड सर्विसेज के भी। पहले हम गुड्स के बेसिस पे इसको एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है जी। फर्स्ट पॉइंट है threshold limit for ordinary states. जो ऑर्डिनरी स्टेट्स हैं उनके लिए threshold limit क्या है। Composition is an alternative method of levy of tax for tax payer whose yearly aggregate turnover of goods in the preceding financial year did not exceed 1.5 crore. जिनकी पिछले सालों की जो भी है इनकम है 1.5 करोड़ से एक्सीड नहीं की है, वो इसके अंदर आते हैं, ठीक है जी। और pay composition tax at fix rate, और वो इसका एक फिक्स रेट पे टैक्स पे कर सकते हैं। This limit of 1 crore has been extended up to 1.5 crore, और ये लिमिट 1 करोड़ से बटा, बढ़ाकर 1.5 करोड़ को कर दी गई थी जब इसको कौंसिल ने रिकमेंडेशन, मतलब कौंसिल ने सुझाव दिया था कि हमें ये बढ़ा देनी चाहिए। और इसको कब किया गया था? 1/4/2019 को, ठीक है जी। Then threshold limit जो है वो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स के लिए, ये हमने ऑर्डिनरी स्टेट्स के लिए देखी 1.5 करोड़ से रिलेटेड, स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स के लिए क्या थी? 75 लाख, वही लिख रखा होएगा यहाँ पे। However as per notification for special category states, पहले स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स के नाम देखो, अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, हिमाचल प्रदेश, ये सब हमारे पहाड़ी इलाके हैं, ठीक है जी। इनकी limit, this limit is 75 lakh, इनकी लिमिट 75 lakh. However only for the state of Jammu and Kashmir this limit has been retain at 100 lakh. सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर के लिए ये लिमिट 1 करोड़ है, बाकी इन सब कंट्रीज़ के लिए 75 लाख, ठीक है जी। When turnover exceed threshold, और थर्ड पॉइंट है जब हमारी टर्नओवर जो हमारी threshold limit है उससे ज़्यादा हो जाती है तो however as and when the turnover of a person exceed the threshold limit of 1 point crore और 75 lakh in a financial year, he will not thereafter be eligible. उसके बाद वो इस Composition scheme के लिए एलिजिबल नहीं रहेगा, not thereafter be eligible for the benefit, जो इसका बेनिफिट है वो उसके बाद नहीं ले सकता, ठीक है जी। देन नेक्स्ट है taxes not include in threshold limit. कौन से टैक्सेस नॉट इंक्लूड नहीं होते threshold limit में। Furthermore the amount of central tax, sales tax, union tax cesses are not includable in threshold limit of rupees 1.5 crore 75 lakh, क्योंकि इसके अंदर एक टैक्स की रेट स्पेसिफिकली डिसाइड की होती है, वही लगती है पूरी एनुअल के ऊपर, ठीक है जी। कौन सा गुड खरीद रहे हैं, कब खरीद रहे हैं, कौन सेल कर रहे हैं, ये वाले टैक्सेस नहीं लगते, ठीक है। देन है हमारी threshold limit फॉर सर्विसेज, इसमें भी कुछ रिसेंट चेंजेस आए हैं, ठीक है जी। अब हम सर्विसेज पे देख रहे हैं। As per notification number 2 2019 date 7 March 2019, composition scheme at the rate of 6%, जो Composition scheme है ना सर्विसेज के ऊपर उसकी रेट है 6%, has been provided for supplier of services. Services supply करने पे इसकी जो परसेंटेज ईयरली लगती है वो है 6%, ठीक है जी। Whose turnover of previous year is to up to 5 lakh, और इसकी लिमिट क्या इन्होंने बताई सर्विसेज की। स्पेशल मैंने यहाँ पे सिर्फ दो लिमिट्स बताई थी ना, ये थी स्पेशल नॉर्मल कैटेगरी स्टेट्स की और ये है स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स की, ठीक है जी। बट ये सर्विसेज में ना पहले ये चीज़ें अप्लाई नहीं होती थी, मतलब Composition scheme सर्विसेज में नहीं थी, ये अभी अभी आई है जस्ट, ठीक है जी। ये डेट यहाँ पे बताई हुई है जब ये इंट्रोड्यूस हुई है, तो इसकी, इसकी जो ये है ये लिमिट है 50 लाख रुपीज़ है, ठीक है जी। रेट ऑफ Composition levy है 6%, ठीक है। Important points of notification 2 2019, these all points are some same as for composition levy for goods. Refer topic feature जो हमने किए हैं पीछे, ठीक है जी। देखते हैं the notification is applicable for supplier.
This notification is applicable for the supplier of services. जो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है सर्विसेज में, इसमें सप्लायर वो होना चाहिए जो सर्विसेज सप्लाई कर रहा है, मतलब किसी को दे रहा है, पहली बात वो सप्लायर होना चाहिए, दूसरी बात वो रजिस्टर्ड पर्सन होना चाहिए, जो उसकी टर्नओवर है, his turnover of provision should not exceed 50 lakh, वो 50 लाख से इंक्रीज नहीं होनी चाहिए। He should not be already eligible for composition levy, वो पहले से ही इसके अंदर एलिजिबल नहीं होना चाहिए। He should not be engaged in supply of tax free services, कोई भी टैक्स फ्री सर्विसेज ना करता हो वो, ठीक है जी। अगर वो टैक्स फ्री सर्विसेज करता होएगा देन वो Composition levy scheme के अंदर नहीं आ सकता। He should not be engaged in interstate supply, कोई इंटरस्टेट सप्लाई ना करता हो, not a casual taxable person ना हो, नॉन रेजिडेंट टैक्सेबल पर्सन ना हो, not be engaged in supply of services through e commerce, ऐसा ना हो कि वो इलेक्ट्रॉनिकली, जैसे हमारे फ्लिपकार्ट हो गए, अमेजोन हो गई, ई कॉमर्स ऑपरेटर्स हैं सारे, मतलब इलेक्ट्रॉनिकली बिजनेस करते हैं, तो उसमें इंगेज ना हो। He should not be engaged in supply of notified goods, जैसे आइसक्रीम, अदर एडिबल आइस, पान मसाला, तंबाकू, ऐसे प्रोडक्ट्स को भी ना सप्लाई करता हो। This scheme is applicable to all transaction under same PAN. ये स्कीम सब मतलब कोई इस स्कीम को लेने के बाद हम कोई भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं अब एक ही पैन से, ठीक है जी। No ITC available to supplier of services opting, कोई उनको आईटीसी नहीं क्लेम होता है इसमें, जैसे नॉर्मल टैक्स पेयर आईटीसी क्लेम कर सकता है ना, बट अगर कोई बंदा इसके अंदर आता है तो वो आईटीसी नहीं क्लेम कर सकता क्योंकि इसमें टैक्स की रेट पहले ही कम होती है, ठीक है जी। Then bill of supply to be issue instead of tax invoice, इसमें Composition levy scheme में जो भी बंदा कोई सामान सेल करता है तो उसकी जगह वो ना बिल नहीं इशू करता, बिल ऑफ सप्लाई इशू करता है इसकी जगह, ठीक है जी। बिल ऑफ सप्लाई पे एक नेक्स्ट क्वेश्चन है सेपरेटली, वो मैं अगली वीडियो में दिखाऊंगी, ठीक है जी। देन नेक्स्ट है mandatory display on the top of bill of supply, और जब भी वो बिल ऑफ सप्लाई बनाएगा तो उसके ऊपर पहले लिखेगा कि मैं एक कंपोजिशन सप्लाई पर्सन हूँ, मतलब कंपोजिशन, अ, मैंने लेवाई स्कीम के अंदर लेवाई करता हूँ, taxable person paying tax under notification, क्योंकि अगर ये Composition levy scheme के अंदर आता है ना तो ये टैक्स वगैरह कलेक्ट नहीं कर सकता, ठीक है जी। तो हम वो आगे आपको डीपली में पढ़ेंगे, पहले बिल ऑफ सप्लाई पे भी एक क्वेश्चन है तो ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको करवाऊंगी, ठीक है जी। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।